Hi guys, welcome back to learning JavaScript series. I hope आप एंजॉय कर रहे होंगे, आपके प्रोग्रामिंग फंडामेंटल्स भी बहुत क्लियर हो रहे होंगे। अब इसी सीक्वेंस में अपन आगे बढ़ते हैं और आज बात होगी, इस वीडियो में बात होगी nested loop के बारे में। I hope आपको याद होगा अपन ने nested if cover up करा था जिसमें हम इफ के अंदर इफ लगाते हैं। बिल्कुल ऐसे दोस्तों nested loop होता है और अगर किसी कंपनी को सिर्फ लूपिंग पे आपकी ग्रिप चेक करनी है ना, तो nested loop is the topic जो वो आपको देती है। nested loop में हम क्या करते हैं, हम कई तरीके की प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। एक बड़ी फेमस प्रॉब्लम होती है जिन्हें हम बोलते हैं Pattern Printing. आपने सुना होगा स्टार के नंबरों के कुछ Pattern प्रिंट करने होते हैं, वो हम इस वीडियो में सीखेंगे। और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे series of prime numbers print करो या series of Armstrong numbers print करो। ये कई कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो nested loop पे आधारित हैं, nested loop पे बेस्ड हैं। तो इस वीडियो में हम पूरा nested loop कवर करेंगे, सारी वेराइटीज कवर करेंगे और देखेंगे उन्हें किस तरीके से अलग-अलग प्रॉब्लम्स में अपन यूज कर सकते हैं। शुरू करते हैं, चलिए nested loop का डिस्कशन। अब सबसे पहले मैं आपको इसका जनरल सिंटेक्स दिखाता हूं कि ये दिखता कैसा है, लिखते कैसे हैं इसको। तो दोस्तों इसका जो जनरल सिंटेक्स होता है वो ये है कि आप फॉर लिखेंगे, फॉर में परफॉर्म करेंगे इनिशियलाइजेशन। मैं फॉर का नाम ले रहा हूं, बाकी ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि nested loop फॉर के ही साथ होता है। आप फॉर, वाइल, do while किसी में भी किसी को भी नेस्ट कर सकते हैं। मैं आपको फॉर में फॉर की नेस्टिंग सिखा रहा हूं, ठीक है। तो फॉर में इनिशियलाइजेशन हो गया, फिर आ जाएगा सेमीकोलन, फिर आ जाएगी कंडीशन, फिर आ जाएगा सेमीकोलन, फिर आ जाएगा स्टेटमेंट, फिर आ जाएगा ब्रेस, और अब आप लिखोगे अंदर वाला फॉर। तो इसको मैं आउटर और इसको मैं इनर फॉर बुलाऊंगा। अंदर वाले फॉर यानी इनर फॉर का इनिशियलाइजेशन होगा, इनर फॉर की कंडीशन होगी, इनर फॉर का स्टेटमेंट होगा, इनर फॉर का ब्रेस ओपन होगा, इनर फॉर की कुछ आप कोडिंग करोगे, ब्रेस बंद होगा, कुछ कोडिंग यहां होगी जो अंदर वाले फॉर के बाहर पर बाहर वाले फॉर के अंदर है, ब्रेस बंद होगा, और दोस्तों कुछ कोडिंग होगी जो दोनों फॉर के बाहर आएगी। ये एक जनरल लुक एंड फील आता है जब आप प्रोग्रामिंग में फॉर में फॉर की करते हो नेस्टिंग। अब ये चलेगा कैसे इसको समझिएगा। सबसे पहले javascript बाहर वाले फॉर का पढ़ेगी इनिशियलाइजेशन, इसे पढ़ने के बाद बाहर वाले फॉर की चेक करेगी कंडीशन। अब कंडीशन है तो दो बातें होंगी, या तो ये ट्रू होगी और या तो ये फॉल्स होगी। गौर कीजिएगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो वही होगा जो हर बार हुआ, कंट्रोल किसी भी लूप में ना जाते हुए सीधे दोनों लूप से बाहर आ जाएगा, यानी अंदर वाला लूप एग्जीक्यूट बिल्कुल नहीं होगा अगर बाहर वाले की कंडीशन फॉल्स है। ओके, मान लेते हैं बाहर वाले की कंडीशन ट्रू है, तो javascript अंदर वाले लूप पे आएगी, अंदर वाले लूप का पढ़ेगी इनिशियलाइजेशन, इसको पढ़ने के बाद अंदर वाले लूप की पड़ेगी कंडीशन। कंडीशन चेक करने के बाद मान लेते हैं कंडीशन ट्रू है, अंदर वाले लूप की बॉडी में जाएगी, यानी इसको मैं पार्ट फाइव बोल देता हूं, और ये तब होगा जब कंडीशन ट्रू हो रही होगी। इसको रन करेगी js, और इसको रन करने के बाद गौर कीजिएगा अंदर वाले लूप के स्टेटमेंट पे जाएगी, इसको हम सिक्स बोल देते हैं। स्टेटमेंट चलाने के बाद फिर कंडीशन पड़ेगी, अगर अभी भी ट्रू है फिर से अंदर वाले लूप की बॉडी चलेगी, बॉडी चलाने के बाद फिर से अंदर वाले लूप का स्टेटमेंट चलेगा, स्टेटमेंट के बाद फिर से कंडीशन पड़ी जाएगी, अभी भी ट्रू है फिर बॉडी स्टेटमेंट कंडीशन, अभी भी ट्रू है फिर बॉडी स्टेटमेंट कंडीशन। तो गौर करिएगा ये पार्ट रिपीट होता रहेगा तब तक जब तक दी गई कंडीशन ना हो जाए फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स होगी कंट्रोल आएगा इस पर्टिकुलर लूप के बाहर, इन लाइनों को एग्जीक्यूट करेगा। इनको हम नंबर सेवन बोल देते हैं। ये कौन सी लाइन है फ्रेंड्स? ये वो है जो अंदर वाले लूप के बाहर पर बाहर वाले लूप के अंदर है। इन्हें रन करने के बाद js यहां से घूम के जाएगी बाहर वाले लूप के स्टेटमेंट पे। बाहर वाले लूप के स्टेटमेंट को चलाने के बाद बाहर वाले लूप की कंडीशन को चेक करेगी। मान लेते हैं बाहर वाले लूप की कंडीशन ट्रू है। अगर ये ट्रू है तो गौर करिएगा ये पूरा पार्ट आपको दिख रहा है ना, थ्री से लेकर कहां तक, इसको एट बोल दूं, बाहर वाले लूप के स्टेटमेंट को एट तक, ये पूरा पार्ट फिर से रिपीट होगा। यानी जब जब बाहर वाले लूप की कंडीशन ट्रू होगी तब तब javascript पूरे थ्री से लेकर, यानी अंदर वाले लूप के इनिशियलाइजेशन से लेकर उसकी फाइनल कंडीशन तक पूरे प्रोसेस को रिपीट करेगी, अंदर वाले लूप के बाहर वाली लाइनों को भी करेगी रिपीट, और इस स्टेटमेंट को करेगी एग्जीक्यूट। ठीक है, अब जनरली दोस्तों इस लूप की जरूरत आपको पिरामिड्स या Pattern Printing के लिए पड़ती है। Pattern Printing समझ रहे हैं, जैसे ऐसे आपको कुछ स्टार प्रिंट करने को दिए जाएंगे, देखा होगा आपने। तो अगर किसी भी कंपनी को आपकी लूपिंग पे ग्रिप चेक करनी है तो उसका सबसे कॉमन, सबसे पेटेंट तरीका होता है कि वो आपको कुछ पैटर्न्स देगी प्रिंट करने को, वो आप nested loop से कर पाएंगे। तो एक तो हम थोड़ी सी Pattern Printing सीखेंगे कि लूप से कैसे करते हैं, और दूसरा nested loop की जरूरत आपको पड़ती है जब आप प्रोग्रामिंग में कुछ सीरीज वगैरह प्रिंट करते हैं। जैसे मैंने प्रीवियस वीडियोस में आपको चेक करना बताया था नंबर प्राइम है कि नहीं। अब एक बहुत कॉमन प्रोग्रामिंग Problem है कि मैं यूजर से एक नंबर लूं और वहां तक के सारे प्राइम नंबर प्रिंट करूं, यानी अगर यूजर मुझे टेन दे तो मेरा प्रोग्राम टेन तक के सारे प्राइम नंबर दिखाए, यानी कि टू, थ्री, फाइव और सेवन। तो ये दोनों तरीके के कोड्स आप nested loop से करते हो, और अगर आप इनकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे nested loop की आपकी बहुत अच्छी ग्रिप हो जाएगी, जो आगे के एडवांस टॉपिक में बहुत ज्यादा यूज होते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Pattern Printing का पहला Example, और ये सारे एग्जाम्पल्स अपन वीएस कोड में करते हैं discuss. So let's go to VS Code environment. ठीक है, एज यूजुअल एक फोल्डर बनाते हैं। तो ये रहा हमारा वीएस कोड का environment. Let's create a new folder. Last हमारा लूप प्रैक्टिस था, इस बार नया फोल्डर बनाते हैं। This will be our folder number 18, और इसको हम नाम देते हैं nested डैश लूप। ठीक है, nested loop के अंदर आकर हमेशा की तरह first example, so this will be our example one dot H T M L.
ठीक, इसको कर देता हूं मैं क्लोज और यहां दे देते हैं अपन अपना बॉयलर प्लेट कोड, इसको कर देते हैं ड्रॉप। क्या करने जा रहे हैं दोस्तों अपन? अपन प्रिंट करने जा रहे हैं patterns, right. So this will be our pattern printing. ये हमारा Pattern Printing का Example है, ठीक है। अब मैं पहला पैटर्न ऐसा करता हूं कि मैं आपको समझाऊंगा नहीं, मैं सीधे कोड लिखता हूं, आप कॉपी पेस्ट को ट्रेस करना, वीडियो पॉज करना और चेक करना कि इस कोड का आपकी समझ के अनुसार आउटपुट क्या आएगा। ओके, सो सपोज करिए मेरे पास एक वेरिएबल आई और एक वेरिएबल जे है। मैंने js से कहा for i is equals to one semicolon i less than equal to three i plus plus. फिर उसके बाद मैंने कहा for j is equals to ten semicolon j less than और equal to fifteen semicolon j plus plus. और इसके अंदर दोस्तों मैंने कहा document dot write backtick, backtick के अंदर मैंने प्रिंट करा डॉलर जे और जे के बाद थोड़ी सी स्पेस दी और ये बैकटिक को मैंने क्लोज करा और मैंने अंदर वाले लूप के बाहर आकर कहा document dot write followed by B R, यानी कि लाइन चेंज। ठीक है, ये मेरा इनर फॉर बंद हो रहा है, राइट, और ये मेरा बंद हो रहा है आउटर फॉर। आपको बताना है कोड पॉज करके कि ये पेज जब रन होगा तो हमारे वेब पेज पे, हमारी स्क्रीन पे क्या Pattern Print करेगा। ठीक है, चलिए मैं ट्रेस करता हूं। I hope आपने ट्रेस कर लिया होगा। देखो सबसे पहले हमारा फॉर लूप बाहर वाले इनिशियलाइजेशन से स्टार्ट होगा। तो आई कितने से शुरू होगा? आई शुरू होगा वन से। आई को वन करने के बाद कंडीशन टेस्ट होगी one less than equal to three, that's true, very good. Control अंदर आएगा और जे को इनिशियलाइज करेगा टेन से। जे को टेन करने के बाद कंडीशन टेस्ट होगी, क्या j less than equal to fifteen है, यानी कि क्या ten less than equal to fifteen है? हाँ है। अंदर जाएंगे, अगर मैं मान लू ये हमारा वेब पेज है तो इस वेब पेज पे पहला नंबर प्रिंट होगा जो हमारे केस में है टेन। थोड़ा सा गैप भी आएगा, ध्यान दीजिएगा। इस डॉक्यूमेंट डॉट राइट के बाद कंट्रोल जाएगा जे प्लस प्लस पे और जे की वैल्यू को बढ़ के कर देगा इलेवन। जे को इलेवन करने के बाद कंडीशन चेक होगी j less than equal to fifteen, क्या ग्यारह भी पंद्रह से छोटा है? हाँ जी है। अंदर गए, डॉक्यूमेंट डॉट राइट चला, उसी रो में जिसमें टेन प्रिंट हुआ था जे की अगली वैल्यू प्रिंट हुई विच इज इलेवन। यहां से फिर कंट्रोल गया जे प्लस प्लस पे, जे हो गया हमारा ट्वेल्व। जे को ट्वेल्व करने के बाद कंडीशन टेस्ट हुई, क्या ट्वेल्व भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? हाँ जी है। फिर से डॉक्यूमेंट डॉट राइट चला, तीसरी बार चला, गौर कीजिएगा, और यहां पे प्रिंट हुआ ट्वेल्व। जे प्लस प्लस ने जे को क्या कर दिया? थर्टीन। क्या थर्टीन भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? हाँ जी है। फिर से जे प्रिंट हुआ तो थर्टीन प्रिंट हुआ। जे प्लस प्लस ने जे को कर दिया फोर्टीन। क्या फोर्टीन भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? हाँ जी है, फोर्टीन प्रिंट हुआ। जे प्लस प्लस ने जे को कर दिया फिफ्टीन। गौर करिएगा, लास्ट इटरेशन है। Fifteen less than equal to fifteen, less than equal to लगाए, ट्रू है, फिफ्टीन भी प्रिंट हुआ। फिफ्टीन के बाद जे की वैल्यू बढ़कर हो गई सोलह।
लेकिन 16 लेस देन इक्वल टू 15 दोस्तों कंडीशन हो गई फॉल्स। कंट्रोल जे वाले लूप से बाहर आया, बाहर आकर document dot write B R चलाया तो रो हो गई चेंज, कर्सर आ गया या आउटपुट आएगा अब नेक्स्ट रो से। यहां से घूमकर कंट्रोल गया on I plus plus, nested loop है ना, तो अंदर वाले लूप के बाद अब बाहर वाला लूप अपनी नेक्स्ट साइकिल पे गया। अब आई प्लस प्लस आई को कितना कर देगा अगर आई वन है तो? Very good, I plus plus I को टू कर देगा। आई को टू करने के बाद कंडीशन टेस्ट हुई, I less than equal to three, क्या टू भी थ्री से छोटा है? हाँ जी है। अंदर गए, जे को रीसेट करा विद द नंबर टेन, जे को टेन करने के बाद फिर कंडीशन चेक करी, ten less than equal to fifteen, अभी भी ट्रू है। अंदर गए और नेक्स्ट रो में प्रिंट हुआ पहला नंबर विच इज टेन। फिर जे प्लस प्लस ने जे को कर दिया इलेवन, क्या इलेवन भी फिफ्टीन से छोटा है? हाँ जी है। डॉलर जे से प्रिंट हुआ इलेवन, जे प्लस प्लस ने जे को कर दिया ट्वेल्व, क्या ट्वेल्व भी फिफ्टीन से छोटा है? हाँ जी है। डॉलर जे से प्रिंट हुआ ट्वेल्व, जे प्लस प्लस ने जे को कर दिया थर्टीन, क्या थर्टीन भी फिफ्टीन से छोटा है? हाँ है। डॉलर जे से प्रिंट हुआ थर्टीन, जे बढ़कर हो गया फोर्टीन, क्या फोर्टीन भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? हाँ जी है। प्रिंट हुआ फोर्टीन, जे बढ़कर हो गया फिफ्टीन, क्या फिफ्टीन भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? हाँ जी है। फिफ्टीन प्रिंट हुआ, जे बढ़कर हो गया सिक्सटीन, क्या सिक्सटीन भी लेस देन इक्वल टू फिफ्टीन है? नहीं, नहीं है। कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, कंट्रोल आएगा बाहर, बाहर आकर एक और न्यू लाइन आएगी। यहां से फिर जाएंगे आई प्लस प्लस पे, आई कितना हो जाएगा? वेरी गुड, थ्री हो जाएगा। थ्री भी लेस देन इक्वल टू थ्री है, अब लेस देन तो नहीं है लेकिन इक्वल टू है। जे कहां से शुरू होगा? आई होप समझ ही गए होंगे आप। जे शुरू होगा टेन से, कहां तक जाएगा? फिर से फिफ्टीन तक जाएगा, फिर से प्रिंट करेगा टेन से लेकर फिफ्टीन तक, फिर सिक्सटीन पे रुकेगा, फिर बाहर आकर न्यू लाइन आएगी या बी आर आएगा, और यहां से जब आई प्लस प्लस पे जाएंगे फ्रेंड्स तो आई हो जाएगा फोर, और आई का फोर होना इस कंडीशन को करवा देगा फॉल्स, हमारा nested loop स्टॉप हो जाएगा और हमें क्या मिलेगा? हमें तीन रो मिलेंगी, हर रो में मिलेंगे छह नंबर, पांच नहीं छह नंबर, दस से लेकर पंद्रह तक। रन करके देखें। So let's execute the code. जैसे ही पेज को मैंने रन करा, नोटिस करिए, ठीक है, थोड़ा सा मैं फॉन्ट बढ़ा देता हूं, आप चेक कर पा रहे होंगे अपन को तीन रोज मिल रही है, आउटपुट आ रहा है टेन से लेकर फिफ्टीन तक। बीच में गैप क्यों आ रहा है? क्योंकि मैंने वो जो डॉलर जे लिखा था ना, उसके बाद एक स्पेस दे रखी थी। क्लियर? तो ये तो हुआ हमारा एक छोटा सा सिंपल सा Pattern Printing का कोड। अब दोस्तों इस Pattern Printing में दो बातों का ख्याल रखिएगा, इसी पे पूरी ग्रिप या पूरा कॉन्सेप्ट बेस्ड है। क्या आपको किसी भी पैटर्न में जितनी रो चाहिए होती है उतनी बार घुमाएंगे अपन आउटर को। व्हाट डिड आई से? किसी भी पैटर्न में आपको जितनी रो चाहिए होती है उतनी बार घुमाएंगे अपन आउटर को। जैसे आप अपने आउटपुट को चेक करो, let me shift it sideways, check करो आपको कितनी रोज चाहिए। आपको यहां तीन रो चाहिए, एक, दो, तीन। आउटर कितनी बार घुमा रहे हैं अपन? आउटर चला रहे हैं अपन तीन बार, राइट। हर रो के अंदर आपको जितने कॉलम चाहिए, कितने कॉलम चाहिए? छह कॉलम चाहिए। गौर से देखिएगा, इनर चल रहा है छह बार, दस से लेकर पंद्रह तक। तो ये बेसिक प्रिंसिपल होता है, जब भी आप nested loop करें या पैटर्न्स प्रिंट करें, हमेशा पहली बार ये चेक करने की कोशिश करें रो कितनी और कॉलम कितने हैं। जितनी रो उतना चलाइए आई को, जितने कॉलम उतना चलाइए जे को, ठीक है। Now based on this knowledge अपन ट्राई करते हैं कुछ और Pattern Printing के examples. So let me save this. ये होगा हमारा Pattern Printing example number two, और इस बार मैं आपको पैटर्न बता रहा हूं और आप वही पैटर्न मुझे ड्रॉ करके देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Example टू, ओके। अब मुझे जो आउटपुट चाहिए फ्रेंड्स वो ये वाला चाहिए। अगर ये मेरा आउटपुट विंडो है तो मैं क्या चाह रहा हूं, स्क्रीन आउटपुट आए star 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 star. मतलब, मतलब बहुत ध्यान से देखिए, मुझे स्टार्स के पैटर्न चाहिए। रो कितनी आ रही है गिनिए, वेरी गुड, रो आ रही है चार। हर रो में कॉलम कितने आ रहे हैं गिनिए, वेरी गुड, कॉलम आ रहे हैं तीन। तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन मिल गया आपको, राइट। हमें आउटर वाला लूप चला देना चाहिए कितनी बार, आउटर वाला लूप चला देना चाहिए चार बार, अंदर वाला लूप अपन को चला देना चाहिए तीन बार। तो ये हो जाएगा j इक्वल टू वन, ये हो जाएगा j less than equal to four और थ्री, है ना, तीन स्टार थे हर रो में। और जहां जे प्रिंट कर रहे हैं वहां क्या प्रिंट कर दें, वहां प्रिंट कर दें स्टार। अब स्टार तो अपने आप में एक सिंपल सा सिंबल है, उसके लिए फिर बैकटिक की भी क्या ही जरूरत है। यहां कर दीजिए स्टार और यहां दे दीजिए आप स्टार के साथ एक स्पेस। गॉट इट, बस हो गया टारगेट अचीव। रन कीजिए एंड सी फॉर योरसेल्फ क्या मिल रहा है। मिल रहा है आपको, मिल रही है चार रो, हर रो के अंदर मिल रहे हैं तीन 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 star, right. If you want इसको ट्रेस कर देता हूं मैं, वैसे मुझे लगता नहीं है कि जरूरत है, बट स्टिल क्योंकि आप बिगिनर्स हो, let's trace it once. I की वैल्यू स्टार्ट होती है वन से, कंडीशन टेस्ट होती है I less than equal to four, one four से छोटा है, हाँ जी है। जे की वैल्यू स्टार्ट होती है वन से, कंडीशन टेस्ट होती है J less than equal to three, क्या जे यानी one less than equal to three है, हाँ जी है। क्या प्रिंट होगा स्क्रीन पे, पहला स्टार प्रिंट होगा स्पेस के साथ, ध्यान देना। इसके बाद जे प्लस प्लस जे को टू पे ले जाएगा, क्या टू भी लेस देन इक्वल टू थ्री होता है, हाँ जी होता है। अंदर जाएंगे एक और स्टार प्रिंट होगा सेम रो में, जे प्लस प्लस जे को थ्री कर देगा। क्या थ्री भी लेस देन इक्वल टू थ्री होता है, हाँ जी होता है। अंदर आएंगे एक और स्टार प्रिंट होगा, फिर जे प्लस प्लस जे को कर देगा फोर, क्या फोर भी लेस देन इक्वल टू थ्री होता है, नहीं, नहीं होता है। बाहर निकलेंगे रो चेंज होगी, यहां से घूम के जाएंगे आई प्लस प्लस पे, जो आई वन बना हुआ था वो अब हो जाएगा टू। क्या two less than equal to four होता है, हाँ जी होता है। जे को स्टार्ट करेंगे किससे, जे को स्टार्ट करेंगे वन से, J less than equal to three यानी कि one less than equal to three होता है, होता है। अंदर जाएंगे सेकंड रो में पहला स्टार प्रिंट होगा, फिर कंट्रोल जाएगा जे प्लस प्लस पे, जे को टू कर देंगे।
J less than equal to three यानी कि two less than equal to three होता है, होता है। अंदर आएंगे, एक और स्टार प्रिंट करेंगे, जे प्लस प्लस जे को कर देगा three, three less than equal to three, equal to लगाए, कंडीशन ट्रू। अंदर आएंगे, एक और स्टार प्रिंट करेंगे, जे को कर देंगे four, four less than equal to three, no not at all. बाहर निकलेंगे, रो चेंज होगी, फिर जाएंगे on I plus plus, I की वैल्यू टू थी बढ़कर थ्री हो जाएगी, टू थी बढ़कर थ्री हो जाएगी, राइट। कंडीशन टेस्ट होगी, I less than equal to four, true because three is less than equal to four. अंदर गए, जे स्टार्ट हुआ वन से, अगेन थ्री तक गया और फटाफट अगली रो पे प्रिंट हो गए तीन स्टार। फिर जे फोर हो गया, वन था, बढ़ते बढ़ते फोर हो गया, कंडीशन फॉल्स हो गई, बाहर आ गए। बाहर आकर फिर गए आई प्लस प्लस पे, तो आई की वैल्यू अब फोर हो गई। क्या four less than equal to four होता है? हाँ जी होता है। जे कहां से शुरू करेंगे? जे शुरू करेंगे वन से। कंडीशन टेस्ट होगी J less than equal to three यानी one less than equal to three, बिल्कुल सही, ट्रू। अंदर गए, एक स्टार, दूसरा स्टार, तीसरा स्टार प्रिंट करा और जैसे ही जे फोर पे पहुंचा, four less than equal to three, condition हो गई फॉल्स। बाहर निकल कर गए आई प्लस प्लस पे, आई की वैल्यू कितनी हो गई? आई की वैल्यू हो गई फाइव। क्या five less than equal to four है? कंडीशन फॉल्स, कोई आउटपुट नहीं आएगा इसके बाद। और आपको स्क्रीन पे मिल जाएंगी तीन रो, हर रो में मिल रहे होंगे चार, सॉरी चार रो, हर रो में मिल रहे होंगे तीन कॉलम। ठीक है, तो ये तो हुआ Pattern Printing का दूसरा Example. अब थोड़ा नए टाइप का Example लेते हैं। नए टाइप मतलब थोड़ा सा डिफरेंट, जिसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा आपको। सो लेट्स सेव दिस। ये होगा हमारा Example नंबर थ्री। ओके, ठीक है। अब Example थ्री में हमको क्या करना है फिर, तो दोस्तों अब मैं चाहता हूं हम ये वाला आउटपुट लाएं। पहली रो में एक स्टार, फिर दो स्टार, फिर तीन स्टार और फिर चार स्टार। ये चाहिए मुझे। कैसा चाहिए? बिल्कुल राइट एंगल ट्रायंगल स्टाइल का आउटपुट चाहिए। तो एक बात तो पक्की है, क्या? कि बाहर वाला लूप तो चार ही बार चलना है, क्योंकि अभी भी नोटिस करो आप, रोज अपन को मिल रही है चार। अब सवाल आता है ये ऐसे कैसे होगा कि एक स्टार फिर दो फिर तीन फिर चार। तो बहुत ध्यान से देखो, क्या स्टार का रो के नंबर से कोई रिलेशन है? स्टार का रो के नंबर से कोई रिलेशन है? तो जवाब होगा हाँ है। रो नंबर वन में कितने स्टार आ रहे हैं? एक। रो नंबर टू में कितने स्टार आ रहे हैं? दो। रो नंबर थ्री में कितने आ रहे हैं? तीन। और रो नंबर फोर में कितने आ रहे हैं? चार। बस सिंपल है। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें आई को तो चलाना चाहिए वन से फोर, लेकिन जे को बोलना चाहिए तुम चलो वन से लेकर कहां तक? वन से लेकर आई तक। कैसे? बिल्कुल देखिए कैसे। I स्टार्ट होगा वन से, ठीक है, 1 less than equal to 4, true. J start होगा दोबारा 1 से। और गौर करिएगा, ये टॉपिक दोस्तों ऐसा है जिसको बिना ट्रेस करे आप नहीं समझ पाओगे अगर आप प्रोग्रामिंग में बिगनर हो। तो मैं जितने भी Pattern Printing के कोड लिख रहा हूं ना, आप खुद सेल्फ उनको एक बार ट्रेस करो, उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, समझ आएगा आपको कि प्रोग्राम का फ्लो कैसा है। बहुत जरूरी है खुद को वैसे बिहेव करवाना जैसे लैंग्वेज का इंटरप्रेटर या कंपाइलर बिहेव करता है, तभी अपन समझ पाएंगे कि कोड चलेगा कैसे। एज अ ह्यूमन हमें सब कुछ सही लगता है, बट लैंग्वेज की तरफ से अगर सोचोगे ना तो आप एक बेटर प्रोग्रामर बन पाओगे। तो हमेशा हर कोड को पॉज करके खुद कॉपी पेन से ट्रेस करो, खाली वीडियो देखने से कभी प्रोग्रामिंग नहीं आएगी। इसलिए प्लीज ट्रेसिंग की बहुत बहुत आदत डालें। हर अच्छे प्रोग्रामर को कोड का ड्राई रन या ट्रेस करना जरूरी जरूरी है, बहुत जरूरी है, राइट। चलिए अब जे की वैल्यू स्टार्ट हुई कहां से, 1 से। J less than equal to I, J is how much, 1, I is how much, 1। क्या 1 लेस देन इक्वल टू 1 होता है? होता है। अंदर जाएंगे, पहला स्टार प्रिंट होगा, ठीक है। यहां से जाएंगे जे प्लस प्लस पे, जे बढ़कर हो जाएगा 2। J less than equal to I, क्या 2 लेस देन इक्वल टू 1 होता है? नहीं, नहीं होता है। कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, बाहर आ जाएंगे, बाहर आएंगे तो बी आर से रो चेंज हो जाएगी। यहां से घूम कर गए आई प्लस प्लस पे, जिस आई में 1 था वो आई अब बढ़कर दोस्तों 2 हो गया। क्या i less than equal to 4 यानी 2 लेस देन इक्वल टू 4 अभी भी है? हाँ जी है। जे कहां से शुरू हुआ? जे शुरू हुआ with the number 1। Condition test हुई j less than equal to i यानी कि 1 less than equal to 2, 1 less than equal to 2, 2 है। अंदर गए, स्टार प्रिंट करा, सेकंड रो पे पहला स्टार। यहां से गए on I plus plus, sorry J plus plus, my mistake, और जे प्लस प्लस ने जे को 2 कर दिया। ये वाला, ये वाला J plus plus, correct. J की वैल्यू बढ़कर 2 हो गई। क्या 2 less than equal to I है? हाँ है, क्योंकि आई खुद भी 2 है। अंदर गए, सेकंड स्टार प्रिंट करा, समझ आ रहा है ना? गुड। इसके बाद कंट्रोल गया जे प्लस प्लस पे, जे की वैल्यू 3 हो गई। Got it? 3 less than equal to I, I is how much? 2, false. बाहर आ गए, बी आर ने अपना काम करके नेक्स्ट रो जनरेट कर दी। यहां से घूम के फिर गए on I plus plus, I कितना हो गया? आई अब 3 हो गया। आई का 3 होना बाहर वाले लूप की कंडीशन को अभी भी ट्रू रखता है। अंदर गए, जे को स्टार्ट करा कितने से? 1 से। कंडीशन टेस्ट हुई j less than equal to I, j is how much? 1, I is how much? 3। क्या 1 3 से छोटा है? हाँ जी है। अंदर गए, डॉक्यूमेंट डॉट राइट से प्रिंट करा एक स्टार, फिर गए जे प्लस प्लस पे, जे की वैल्यू बढ़कर 2 हो गई, j less than equal to I यानी 2 लेस देन इक्वल टू 3। अंदर गए, एक और स्टार प्रिंट करा, जे की वैल्यू बढ़कर 3 हो गई, 3 less than equal to I यानी कि 3 less than equal to 3, true. अंदर गए, एक और स्टार प्रिंट करा, जे की वैल्यू बढ़कर फोर हो गई। Four less than equal to I, condition हो गई अपने आप में फॉल्स, बाहर आ गए क्योंकि आई थ्री था। फिर रो हमारी चेंज हुई, फिर यहाँ से घूम के हम गए किस पे, आई प्लस प्लस पे। आई अभी कितना हो गया, आई अभी बढ़कर फोर हो गया। क्या four less than equal to four होता है? हाँ जी, four less than equal to four होता है। जे कहां से स्टार्ट हुआ? जे स्टार्ट हुआ वन से। फिर कंडीशन टेस्ट हुई J less than equal to I, यानी कि one less than equal to four. अब आप समझ ही गए होंगे, है ना, अननेसेसरी इसको लेंदी नहीं करते हैं। तो लूप कितना चलेगा? जे चलेगा वन से फोर तक। क्या प्रिंट करेगा? चार स्टार प्रिंट करेगा। चारों स्टार्स को प्रिंट करने के बाद जे फाइव हो जाएगा। जे का फाइव होना अंदर वाले लूप को रोकेगा। आई प्लस प्लस पे जाएंगे, आई फाइव हो जाएगा। आई का फाइव होना बाहर वाले लूप को भी कर देगा स्टॉप। कंट्रोल आ जाएगा लूप बॉडी से बाहर और हमें आउटपुट में मिल जाएगा राइट एंगल ट्रायंगल स्टाइल का पैटर्न। Clear, got it? तो मुझे लग रहा है आपको समझ आ रहा होगा धीरे धीरे Pattern Printing काम कैसे करती है। समझ आ रहा है ना? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब एक और Example लेते हैं। अब की बार Example क्या लेते हैं अपन? अब की बार अपन Example थोड़ा सा अगेन डिफरेंट लेते हैं। अब दोस्तों मुझे ये आउटपुट चाहिए, one two four three six nine four eight twelve sixteen. सोचो आप पॉज करके वीडियो, ये क्या है, क्या प्रिंट हो रहा है? तो आप बहुत ध्यान से देखो तो ये कुछ टेबल वगैरह प्रिंट हो रही हो रही है ना, वन फिर टू फोर, ये टू की टेबल हो गई, ये थ्री की टेबल हो गई, ये फोर की टेबल हो गई। लेकिन टेबल के कितने टर्म प्रिंट हो रहे हैं? बिल्कुल सही गेस करा आपने, टेबल के उतने टर्म प्रिंट हो रहे हैं जितना रो का नंबर है, सही है ना? यानी पहली रो में वन की टेबल का वन टर्म, दूसरी रो में टू की टेबल के दो टर्म, तीसरी रो में तीन टर्म, चौथी रो में चार टर्म। इसका मतलब again one thing is for sure, बाहर वाला लूप हमारा चलेगा चार बार, अंदर वाला लूप हमारा चलेगा वैसे ही वन से लेकर आई तक। बस जहां प्रिंट कर रहे थे अपन स्टार, वहां क्या प्रिंट कर देंगे? बिल्कुल सही गेस करा आपने, वहां प्रिंट कर देंगे I multiplied by J backtick, बीच में एज यूजुअल एक स्पेस। बिल्कुल सही, कर ले ट्रेस फटाफट। आई की वैल्यू स्टार्ट हुई वन से, one less than equal to four है, हाँ जी है। जे स्टार्ट हुआ वन से, J less than equal to I है, हाँ जी है, one less than equal to one. क्या प्रिंट हुआ? आई इंटू जे, स्क्रीन पे वन आया। यहां से गए जे प्लस प्लस पे, जे टू हो गया, J less than equal to I यानी कि two less than equal to one यानी कि ट्रू। अंदर गए, क्या प्रिंट हुआ? False, sorry not true, right? J less than equal to I false, J की वैल्यू टू है, आई की वैल्यू वन है, कंडीशन फॉल्स, राइट? बाहर आ गए, अंदर नहीं गए, ठीक है। बी आर से रो चेंज हुई, यहां से पहुंचे आई प्लस प्लस पे, आई की वैल्यू बढ़कर टू हो गई, two less than equal to four होता है, हाँ जी होता है। जे स्टार्ट हुआ कितने से? वन से, J less than equal to I, यानी कि one less than equal to two, true, बिल्कुल ट्रू। अंदर गए, प्रिंट करा I into J, I is how much two, J is how much one, two into one कितना होता है, टू होता है, वेरी गुड। इसके बाद कंट्रोल गया जे प्लस प्लस पे, जे की वैल्यू टू हो गई। क्या अभी J less than equal to I है? हाँ है, क्योंकि दोनों की वैल्यू टू बनी हुई है। अंदर गए, प्रिंट करा I into J, I is two, J is two, two into two will get a four. फिर गए जे प्लस प्लस पे, जे प्लस प्लस ने जे को थ्री पे पहुंचा दिया। क्या थ्री भी लेस देन इक्वल टू टू होता है? नहीं, नहीं होता है। बाहर आ गए, रो चेंज हुई, फिर गए आई प्लस प्लस पे, आई कितने पे पहुंच गया? आई बढ़कर पहुंच गया दोस्तों थ्री पे। आई को थ्री करने के बाद कंडीशन टेस्ट हुई, three less than equal to four, बिल्कुल सही, ट्रू है। जे कितने से स्टार्ट हुआ? वन से। कंडीशन बनी J less than equal to I, यानी कि one less than equal to three. क्या one less than equal to three true है? हाँ जी ट्रू है। अंदर गए, प्रिंट करा I into J, I is how much? Three, J is how much? One, three into one will get a three. J plus plus पे गए, जे की वैल्यू टू हो गई, J less than equal to I यानी कि two less than equal to three. क्या प्रिंट करा? आई इंटू जे यानी कि थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। जे प्लस प्लस पे गए, जे की वैल्यू फोर हो गई, सॉरी थ्री हो गई, ठीक। Three less than equal to I, I कितना है? थ्री है। Condition two, three less than equal to three, अंदर गए नाइन प्रिंट हो गया क्योंकि आई और जे दोनों थ्री है। जे अब की बार हो गया फोर, जे का फोर होना इस कंडीशन को कर देगा फॉल्स क्योंकि आई थ्री है। बाहर आएंगे, फिर आई प्लस प्लस पे जाएंगे, आई प्लस प्लस आई को थ्री से बढ़ाकर फोर ले आएगा। आई का फोर होना बाहर वाले लूप की कंडीशन को आखिरी बार ट्रू रखेगा। जे की वैल्यू स्टार्ट होगी विद द नंबर वन, जे जाएगा कहां तक? फोर तक। क्या प्रिंट करोगे? फोर इंटू वन, फिर अगली बार four into two, four into three और फोर इंटू फोर, कुछ ऐसे। Got it? इसके बाद जे की वैल्यू फाइव होगी पहले की तरह। जे की वैल्यू फाइव होने से अंदर वाला लूप रुकेगा। आई प्लस प्लस पे जाओगे, आई की वैल्यू फाइव होगी, आई की वैल्यू फाइव बाहर वाले लूप को रोक देगी। आउटपुट में क्या मिलेगा? कुछ ऐसी टेबल मिलेगी आपको जो अपन को चाहिए थी। Let's run the code and see the output. Got it? तो बस ये है कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट है Pattern Printing का। अब इसमें बहुत सारी सीरीज हैं, ओके। आपको अगर सीरीज मजा आ रहा है Pattern Printing में तो आप बताइएगा, मैं इसके एक अलग से वीडियोस बना दूंगा जिसमें खूब सारी Pattern Printing अपन करेंगे, ओके। बट ये कुछ बेसिक Pattern Printing है, इनकी प्रैक्टिस करिए। कुछ असाइनमेंट्स मैं दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक, उस पर जाकर आप वो सारे असाइनमेंट कर सकते हैं जो Pattern Printing की आपको कर देंगे प्रैक्टिस, आपकी Pattern Printing बड़ी हो जाएगी स्ट्रॉन्ग। Got it? अब एक और कैटेगरी के कोड डिस्कस करना जरूरी है जो है तो nested loop में ही, बट थोड़ा Pattern Printing से अलग है दोस्तों। क्या करने जा रहे हैं अपन लोग?
अपन लोग दोस्तों प्रिंट करने जा रहे हैं, यूजर से एक नंबर लेना है और जैसा मैंने कहा था उस नंबर तक के सारे प्राइम नंबर प्रिंट करने हैं। मतलब मतलब मान लीजिए यूजर आपको n की वैल्यू देता है टेन, तो आपको एक कोड ऐसा लिखना है जो टू से लेकर टेन तक वो सारे नंबर प्रिंट करे जो किस कैटेगरी में आ रहे हैं, जो आ रहे हैं in the category of prime numbers, right. I hope आपको याद होगा प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके सिर्फ दो ही फैक्टर्स होते हैं, या तो वो खुद से डिवाइड होते हैं और या वो डिवाइड होते हैं वन से। तो हमें क्या करना है, यूजर से एक नंबर लेना है और उस नंबर तक के हर नंबर को चेक करके बताना है वो नंबर प्राइम है या नहीं है। अब आप मुझे बताइए, पिछले वीडियो में जो मैंने प्राइम का कोड बनाया और जो अब हम बनाने जा रहे हैं, इन दोनों में फर्क है? यस। पिछले वीडियो में अगर यूजर मेरे को टेन दे रहा है तो मैं सिर्फ टेन को चेक करके बता रहा था कि वो प्राइम है कि नहीं है, जिसके लिए मैं एक फॉर लूप यूज कर रहा था, राइट। अब की बार मुझे खाली टेन नहीं, टू से लेकर टेन तक के हर नंबर को चेक करना है और बताना है कि वो प्राइम है या नहीं है। तो सोचिए nested loop लगेगा ना, एक बाहर वाला लूप चलेगा जो मेरे को एक एक नंबर देगा और एक अंदर वाला लूप चलेगा जो उस नंबर को लेकर चेक करके बताएगा वो नंबर प्राइम है या नहीं है। समझ आया? गुड। तो अब इसका लॉजिक सीधे करते हैं अपन इंप्लीमेंट और टाइटल बदल देते हैं। इस बार हम प्रिंट करने जा रहे हैं friends list of prime numbers. ठीक है, ये सब ड्रॉप कर देते हैं, बिल्कुल फ्रेश कोड लिखते हैं। तो सबसे पहले let n equal to number followed by prompt followed by double quotes enter a number. User से मांगा आपने एक नंबर जो चला गया हमारे वेरिएबल एन में। अब हमने क्या करा, अब मैं दो वेरिएबल लेता हूं, एक आई और एक जे। यहां मैं कहता हूं for i is equals to two. Two से क्यों शुरू कर रहा हूं, क्योंकि गौर करिएगा पहला ही प्राइम नंबर टू होता है, है ना, तो कोई मतलब नहीं है कि वन से शुरू करूं। और कहां तक जाऊंगा, एन तक जाऊंगा, क्योंकि मुझे एन तक के हर नंबर को चेक करना है कि वो प्राइम है या नहीं है, है ना। तो ये जो बाहर वाला लूप है ये क्या कर रहा है फ्रेंड्स, ये नंबर्स प्रोड्यूस कर रहा है, राइट। एक एक नंबर हमको दे रहा है। अंदर वाला जो लूप है वो चेक कर रहा है कि आई में जो वैल्यू है क्या वो प्राइम है। अब आप सोचो आई में जो वैल्यू है वो प्राइम है कि नहीं, ये चेक करने के लिए वही पुराना वाला लॉजिक है ना कि हम एक लूप चलाते हैं जो टू से चलेगा और कहां तक जाएगा, उस नंबर से एक कम तक। गॉट it? यही डिस्कस हुआ था अपना कि अगर मुझे चेक करना है फाइव प्राइम है कि नहीं तो मैं लूप को चलाऊंगा टू से लेकर फोर तक। मुझे चेक करना है फिफ्टीन प्राइम है कि नहीं तो मैं लूप को चलाऊंगा टू से लेकर फोर्टीन तक। हालांकि बाय टू भी मैंने आपसे बोला था, आप वो भी यहां कर सकते हैं, बट ये थोड़ा ईजी रहेगा समझने के लिए। तो मैं less than equal to I minus one तक जाता हूं और यहां कहूंगा मैं जे प्लस प्लस। अब कैसे चेक करते हैं नंबर प्राइम है या नहीं, तो अपन ये चेक करते हैं कि आई, गौर करिएगा आई वो नंबर है जिसकी चेकिंग हो रही है, मत सोचना नंबर तो सर एन है, एन तो फाइनल वैल्यू है जहां तक का हर नंबर चेक करना है। जे वाला लूप आईथ वैल्यू को चेक करेगा कि ये प्राइम है कि नहीं है। तो अगर मेरे को चेक करना है ये प्राइम है कि नहीं है तो मैं कहूंगा I mod J triple equal to zero.
अगर ऐसा है कि आई मॉड जे जीरो आ रहा है तो मैं लूप को कर दूंगा ब्रेक। अब यहां ये भी समझिएगा, अगर ब्रेक अंदर वाले लूप में लगता है ना तो वो रोकता भी सिर्फ अंदर वाले लूप को है। Got it? इसका मतलब ये वाला ब्रेक जो लाइन नंबर 11 पे है, ये कंट्रोल को कहां फेंक देगा? ये कंट्रोल को फेंक देगा अंदर वाले लूप से बाहर, यानी इस जगह पर। समझिएगा, दोनों लूप से बाहर नहीं आएंगे आप। ब्रेक जिस भी लूप में लगता है उस लूप से बाहर आता है, और मैं लूप बोल रहा हूं, इफ नहीं बोल रहा हूं। इफ से तो बाहर आ ही जाएंगे, लेकिन बाहर उस लूप से चले जाएंगे जिसके अंदर ये ब्रेक लगा है। तो अगर ये ब्रेक चला तो जे वाला लूप आपका तुरंत रुक जाएगा। बस बाहर आकर आपका वही पुराना वाला लॉजिक, कौन सा, कि अगर नंबर प्राइम होगा तो जे वाला लूप पूरा चलेगा ना, सही बात है ना। अगर नंबर प्राइम है तो जे पूरा चलेगा। What do mean by पूरा चलेगा? पूरा चलेगा मतलब आई की वैल्यू तक जाएगा, क्योंकि हम उसको लेकर कहां तक जा रहे हैं, आई माइनस वन। तो रुकेगा तो आई पे ही रुकेगा ना, कोई भी लूप एक आगे ही रुकता है। फॉर एग्जाम्पल एक लूप मैंने बनाया वन से हंड्रेड, तो वो एक सौ एक पे ही रुकेगा ना। तो अगर ये आई माइनस वन तक चला तो किस पे रुकेगा, आई पे, अगर नंबर प्राइम है तो, नहीं तो लूप बीच में ही हो जाएगा ब्रेक। सो सिंपल, बाहर आकर क्या चेक कर लो, बाहर आकर आप ये देख लो क्या I triple equal to J है। अगर आई और जे दोस्तों बराबर है, इसका मतलब आई में जो वैल्यू है that value is prime. तो क्या करें, कर दें अपन डॉक्यूमेंट डॉट राइट से followed by backtick dollar followed by, कहां गया भाई डॉलर, ये रहा डॉलर फॉलोड बाय आई, और यहां दे दिया जाए एक न्यू लाइन, और यहां बैकटिक को कर दिया जाए क्लोज। और आप चाहो तो यहां एक मैसेज डाल सकते हो, document dot write prime numbers list up to followed by, चलो यहां भी बैकटिक की जरूरत पड़ रही है क्योंकि हमको वेरिएबल की वैल्यू प्रिंट करनी है, अप टू, अप टू क्या, up to dollar N, right, followed by is, correct, और यहां भी दे देते हैं एक बी आर। तो क्या होगा, ये पहले एक मैसेज देगा, यहां तक के प्राइम नंबर्स ये हैं, और फिर वो प्राइम नंबर आपको वर्टिकली एक एक प्रिंट होकर मिलेंगे। चलो ट्रेस करते हैं, देखते हैं कैसे चल रहा है। एन की वैल्यू है टेन, पहले आप अपने आप में डिसाइड करो अगर एन टेन है तो आउटपुट क्या आना चाहिए। टेन तक के प्राइम नंबर्स कौन कौन है, टू है, थ्री है, फाइव है और सेवन है, इतने प्रिंट होने चाहिए। ठीक है, चलो देखते हैं कोड कैसे फ्लो कर रहा है। सबसे पहले I start होगा विद द नंबर टू, ठीक है, आई को टू करने के बाद कंडीशन टेस्ट होगी, एन की वैल्यू टेन है, ध्यान देना, I less than equal to N, तो क्या two less than equal to ten है? हाँ जी है। जे कहां से स्टार्ट करा फ्रेंड्स, जे अपन ने स्टार्ट करा from the number two. Condition test हुई J less than equal to I minus one, J कितना है, टू है, आई माइनस वन कितना हुआ, two minus one, two minus one होता है वन। तो गौर करिएगा जे का लूप चला ही नहीं, पर इनिशियलाइजेशन चल गया, ध्यान देना। बाहर निकले, लूप से बाहर निकलकर चेक करा, क्या आई और जे बराबर हैं? आप बताओ क्या आई और जे बराबर हैं? हाँ है। तो आपको पहला प्राइम प्रिंट होकर मिल जाएगा विच इज टू।
इसके बाद कंट्रोल यहाँ से घूम कर जाएगा on i plus plus. I plus plus i को कितना कर देगा? आई प्लस प्लस आई को थ्री कर देगा। एन टेन बना हुआ है, ध्यान दीजिएगा। क्या i less than equal to n है? क्या three less than equal to ten है? हाँ जी है। जे पे गए, जे कितने से स्टार्ट करा? जे स्टार्ट करा अपन ने टू से। अब की बार जे चलेगा। कंडीशन टेस्ट हुई, j less than equal to i minus one, i minus one is three minus one, three minus one is two, j खुद भी टू है, तो ये बन गया two less than equal to two. Is it true? Yes it is. अंदर गए, if i mod j triple equal to zero, i is three, j is two, what is three mod two? Three mod two is one. क्या वन जीरो होता है? नहीं, नहीं होता है। तो इफ में नहीं गए और इफ में ना जाकर जे प्लस प्लस पे गए, गए ना, जे प्लस प्लस ने जे को थ्री कर दिया, पर जे का थ्री होना इस कंडीशन को फॉल्स कर देगा। Three less than equal to three minus one, yes, condition हो जाएगी फॉल्स, बाहर आएँगे। जे में कितना है? थ्री, आई में कितना है? थ्री, क्या प्रिंट हो जाएगा? आपको दूसरा प्राइम नंबर मिल जाएगा विच इज थ्री। अब ध्यान देना, अब एक नॉन प्राइम आ रहा है, देखते हैं कोड एक नॉन प्राइम पे कैसे चलता है। इसको हटा रहा हूं, थोड़ा नीट एंड क्लीन ट्रेस करते हैं। अब आई की वैल्यू बढ़कर कितनी हो गई? लास्ट टाइम थ्री थी, आई की वैल्यू बढ़कर फोर हो गई। क्या i less than equal to n यानी कि four less than equal to ten है? हाँ जी है। जे कितने से शुरू करा? जे शुरू करा आपने टू से। कंडीशन टेस्ट हुई j less than equal to i minus one, यानी कि two less than equal to four minus one, four minus one is three, two. I mod j, what is I? Four, what is j? Two. कितना होता है फोर मॉड टू? जीरो। क्या आई मॉड जे जीरो है? हाँ है। चलेगा ब्रेक। जैसे ही ब्रेक चलेगा अपन इस इफ पे आएँगे, ये जे वाला लूप स्टॉप हो जाएगा। अब इफ चेक करेगा आई और जे बराबर है क्या? आई कितना है? फोर, जे कितना है? टू, बराबर नहीं है तो फोर प्रिंट नहीं होगा, होना भी नहीं चाहिए क्योंकि फोर प्राइम नहीं है, राइट। फिर यहाँ से कंट्रोल जाएगा आई प्लस प्लस पे, आई की वैल्यू आ रही है फाइव, फाइव प्राइम है ना, देखो कैसे चलेगा। Five less than equal to ten, condition test होगी, कंडीशन ट्रू है। जे स्टार्ट होगा कितने से? टू से। कंडीशन टेस्ट होगी j less than equal to five minus one यानी कि four, true. I mod j, I is five, j is two, what is five mod two? Five mod two is one. क्या वन जीरो है? नहीं, नहीं है, क्योंकि इफ फॉल्स है, ब्रेक में नहीं गए, जे प्लस प्लस पे गए, जे प्लस प्लस ने जे को थ्री कर दिया। जे का थ्री होना जे की कंडीशन को ट्रू रखेगा। Three is also less than equal to five minus one, that is four. अंदर गए, I mod j, I is how much? Five, j is how much? Three, five mod three, remainder two बचता है, टू जीरो नहीं होता है। जे प्लस प्लस पे गए, जे की वैल्यू फोर हो गई। Last iteration, four less than equal to five minus one, yes it is, condition true, अंदर गए, Five mod four, five mod four is how much? One. क्या वन जीरो होता है? नहीं, नहीं होता है। कंट्रोल गया जे प्लस प्लस पे और जे खुद पहुँच गया फाइव। जे का फाइव होना इस कंडीशन को करवा देगा फॉल्स। कंट्रोल बाहर निकलेगा, बाहर निकलकर चेक करेगा क्या आई और जे बराबर है। जी हाँ, बिल्कुल बराबर है, जे भी फाइव है, आई भी फाइव है, कंडीशन ट्रू, कोड अगला प्राइम प्रिंट कर देगा विच इज फाइव। इस तरह से एक बार और ट्रेस कर लेते हैं। इस तरह से अब आई की वैल्यू पहुंचेगी सिक्स पे। जैसे ही आई सिक्स पे पहुंचेगा, six less than equal to ten condition true होगी। जे कितने से स्टार्ट होगा दोस्तों? जे स्टार्ट होगा टू से। जाना कहां तक है उसको? सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव तक। पर जब अंदर जाकर आई मॉड जे पहली बार चेक होगा तो सिक्स मॉड टू पहली बार में जीरो दे देगा। जीरो देने के कारण पहली बार में जे का लूप ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक होकर बाहर निकलेगा, बाहर निकलकर देखेगा आई और जे बराबर है, नहीं नहीं है, सिक्स और टू बराबर नहीं होते तो सिक्स प्रिंट नहीं होगा, होना भी नहीं चाहिए क्योंकि सिक्स प्राइम नहीं है। मतलब पूरा कॉन्सेप्ट इस nested loop का फ्रेंड्स ये है इस कोड के लिए कि जो बाहर वाला लूप है वो तो नंबर्स प्रोड्यूस कर रहा है, है ना, वो बोल रहा है अब टू को चेक करो, अब थ्री को करो, फोर को करो, फाइव को करो, कब तक, एन को करो। और जो चेकिंग हो रही है एक्चुअली वो हमारे अंदर वाले लूप में हो रही है। तो अंदर वाला लूप आई की हर वैल्यू को ले रहा है और उसको चेक करके बता रहा है कि वो वैल्यू प्राइम है या नहीं है। That is the basic concept behind printing list of all the prime numbers. अब ऐसे आप कई तरीके के कॉमन प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स पाएँगे जिसमें आपको किसी तरह के नंबरों की प्रिंट करनी पड़ती है list. I hope concept clear है, वर्किंग आपको समझ आई है। एक बार रन करके देख लेते हैं just to be satisfied. So right click, open with live server. क्या नंबर दिया? तो चलो टेन ही देते हैं। ओके, क्या प्रिंट हुआ? Prime numbers list up to ten is two three five seven. अच्छा, एक और नंबर देके देखें। So let's try with one more number, refresh, और इस बार मैंने नंबर दिया पंद्रह। इफ ऑल इज गुड, क्या आउटपुट आना चाहिए? Two three five seven eleven thirteen. Perfect, right. तो ये हुआ आपका list of prime numbers print करने का कोड। अब आप खूब अच्छे से इन प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करिए, खूब अच्छे से वीडियोस को देखिए ताकि आगे के टॉपिक्स के लिए आप अच्छे से तैयार हो जाएँ। अगला वीडियो बहुत क्रूशियल है दोस्तों। अगर आप रिएक्ट की तरफ जाते हो, अगर आप मर्न की तरफ जाते हो, javascript का वो टॉपिक, अगर आप डेटा स्ट्रक्चर्स भी पढ़ते हो javascript में, तो javascript का वो टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है एरे, जो हमारा अगला वीडियो होने वाला है। Make sure you do not do not miss that. Thank you so much for all the love and support. Bye bye, see you.